कच्ची हल्दी बहुत ही लाभदायक होती है। आज हम बनाएँगे कई गुणों से भरपूर kachchi haldi ka achar जो टेस्टी होने के साथ साथ हेल्थी भी रहेगा। कच्ची हल्दी जो होती है शुगर के लिए, गठिया बात के लिए या रक्त को साफ़ करने के लिए बहुत ही उपयोगी होती है और इसका जो अचार होता है बहुत ही स्वादिष्ट होता है। साथ ही जो अचार है पूरे साल चलेगा, ख़राब नहीं होगा। मैं varsha bhawsar Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आधा किलो कच्ची हल्दी ली है। ये अदरक की तरह होती है और सर्दियों के दिनों में काफ़ी आती है, आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम इनका छिलका निकाल के इसे अलग रख लेंगे। अब गैस चालू करके गैस में मैंने पैन रखा है, इसके अंदर हम डाल देंगे 250 ग्राम सरसों का तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तो तेल जैसे ही गर्म होगा हम इसमें दो चार दाने राई के डाल के देखेंगे। अगर राई चटकने लगती है समझो हमारा तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। गैस का फ्लेम अब हम ऑफ कर देते हैं और आगे की तैयारी कर लेते हैं। अब ये जो हल्दी है इसका मैंने छिलका निकाल लिया है, एक ग्रेटर लिया है और इसकी हेल्प से हम यहाँ पर हल्दी को कद्दूकस कर लेंगे। तो अगर आप चाहें तो हल्दी के यहाँ पर छोटे-छोटे पीस में भी इसे काट सकते हैं या फिर आप थोड़े से बड़े पीस रख लीजिए, ये आपके ऊपर है आप हल्दी का अचार किस तरह से खाना पसंद करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हल्दी को मैंने कद्दूकस किया हुआ है। तो अब इस अचार के लिए हम यहाँ पर एक बढ़िया सा मसाला बना लेते हैं। तो गैस चालू करके गैस पर मैंने पैन रखा है, इसके अंदर हम डाल देते हैं दो चम्मच सौंफ, एक चम्मच हम डालेंगे जीरा और इन दोनों को हम थोड़ा सा भून लेंगे। तो जब तक भूनेंगे जब तक इसमें से एक अच्छी सी खुशबू नहीं आने लग जाती, यानी हमें इन्हें जलाना नहीं है, बस थोड़ा सा रोस्ट करना है। ये देखिए यहाँ पर ये दोनों सीख चुके हैं। गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे ठंडा कर लेंगे। और इसी पैन में मैं डाल देती हूँ एक चम्मच मेथी दाना। मेथी दाने को भी हम यहाँ पर भून लेंगे। तो अगर आप अचार में मेथी दाने का टेस्ट ज़्यादा पसंद करते हैं तो एक से दो चम्मच आप यहाँ पर मेथी दाने का यूज़ कर सकते हैं। तो मेथी दाना भी यहाँ पर भूनकर तैयार हो चुका है, तो इसे भी हम साइड में रख देते हैं। तो चलिए अब तेल को भी हम चेक कर लेते हैं। तेल हमें यहाँ पर हल्का सा कुनकुना सा चाहिए, यानी पूरी तरह से हमें इसे ठंडा भी नहीं करना है और ना ही हमें बहुत ज़्यादा गर्म चाहिए। अब इस तेल में से आधा तेल मैं बाहर निकाल लेती हूँ, इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। तो फ्रेंड्स ये जो अचार है आप सरसों के तेल में ही बनाएँ, इससे जो ये अचार है टेस्टी तो लगता ही है, साथ ही हेल्थी भी होता है, क्योंकि सरसों का तेल जो होता है गर्म होता है। अब हम इसमें डाल देते हैं आधी चम्मच हींग। इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो चम्मच सरसों की दाल। सरसों की दाल जो है ये भी आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगी। और इसके साथ हमने जो यहाँ पर सौंफ और जीरे को रोस्ट किया हुआ था ना, ये डाल देंगे। लेकिन मैंने इसे थोड़ा सा दरदरा सा कर लिया है, अगर आप चाहें तो साबुत ही डाल सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा महीन भी नहीं करें, थोड़ा सा इन्हें दरदरा सा कर लें। तो अब हम इसमें डाल देते हैं ये मेथी दाना जो हमने रोस्ट किया हुआ था। अब इसी के साथ हम यहाँ पर कुछ बेसिक से मसाले और डालेंगे, जैसे दो चम्मच मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच हम डालेंगे नमक। इसमें जो लाल मिर्च है और नमक है आप अपने स्वाद अनुसार भी ले सकते हैं।
तो बस अब इन सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप ये रेसिपी मेरी फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो मेरा फेसबुक पेज Rasoi Ghar को ज़रूर से फॉलो कीजिए। साथ ही मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आ रही है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ दो से तीन हरी मिर्च। ये थोड़ी सी मोटी वाली हरी मिर्च है जो अचार के काम में आती है। यहाँ पर मैंने इसे थोड़ा सा बड़े बड़े पीस में काट लिया है और इसी के साथ हम डाल देते हैं ये हल्दी जो हमने कद्दूकस करके रखी हुई थी। तो फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ पर हरी मिर्च नहीं डालना चाहते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन डालेंगे तो बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा इसका। तो बस एक बार चलाते हुए इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, पहले भी मैंने आपके साथ कई तरह के अचार की रेसिपी शेयर की है, जैसे मैंने आपके साथ केरी का अचार, हरी मिर्च का अचार, नींबू का अचार और आम का अचार। अगर आप इन सभी की रेसिपी देखना चाहते हैं तो इनकी जो लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके इन्हें चेक कर लीजिए। तो देखिए, ये सभी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब हमने जो तेल बचा के रखा हुआ था ना, जो साइड में निकाला था, ये इसमें डाल देते हैं ऊपर से और इसे भी एक बार अच्छे से चला लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये स्वादिष्ट अचार बनकर बिल्कुल तैयार है, आप इसे ज़रूर से बनाइए, क्योंकि जो कच्ची हल्दी होती है सर्दियों के दिनों में ही आती है। तो आप अभी से इसे बना के रख लीजिए और पूरे साल इसे मज़े लेके खाइए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इसमें तेल कम लगता है तो तेल को गर्म करके आप फिर से ठंडा कर लीजिए, फिर आप उसका यूज़ कीजिए। यहाँ पर तेल थोड़ा सा ज़्यादा ही रखिए, थोड़ा सा तेल ज़्यादा होता है तो अचार कभी ख़राब नहीं होता है। तो अब हम इसमें डाल देंगे दो नींबू का रस। नींबू का रस डालने से ये होगा कि अचार पूरे साल चलेगा और साथ में थोड़ी सी खटास भी आ जाएगी, जिससे जो अचार है टेस्टी भी लगेगा। तो छानते हुए डालिए ताकि कोई भी इसमें बीज नहीं रहे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, फटाफट से हल्दी का अचार बनकर बिल्कुल तैयार है। आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिए। तो अगर आप इसे पूरे साल स्टोर कर कर रखना चाहते हैं तो कुछ बातों का ध्यान आपको यहाँ पर और रखना होगा। जैसे स्टोर करने के लिए आप यहाँ पर कांच की बर्नी का ही यूज़ कीजिए। साथ ही आप जब भी इसे निकालें तो आप सूखी साफ चम्मच का यूज़ कीजिए, गिल्ली चम्मच बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अगर इसमें पानी जाएगा तो अचार ख़राब होने का डर रहता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके घर में ये अचार बनता है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइए कि आप अचार किस तरह से बनाते हैं और इसमें किन किन चीज़ों का यूज़ करते हैं। तो अगर आप मेरी रेसिपीज़ इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो varsha bhawsar recipes पे विजिट कीजिए, वहाँ पर आपको ये रेसिपीज़ इंग्लिश में मिल जाएगी।